नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा प्राइमरी स्कूलों में प्रधान शिक्षकों के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। ये भर्ती कुल चालीस हजार दो सौ सैंतालीस पदों पर आई है। भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस से शुरू हो जाएंगे और आवेदन करने की अंतिम तारीख दो अप्रैल दो हज़ार चौबीस है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website W W W dot B P S C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में कितने रुपए लिए जाएंगे। तो आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए सामान्य, ओ बी सी और अन्य राज्य के लोगों को सात सौ पचास रुपये देने होंगे। वहीं एस सी, एस टी, दिव्यांग वर्ग और बिहार की महिला उम्मीदवारों को इस भर्ती के आवेदन के लिए दो सौ रुपये देने होंगे। हालांकि जिन भी अभ्यर्थियों ने प्रधान शिक्षक भर्ती के लिए प्रकाशित विज्ञापन संख्या शून्य चार दो हजार बाईस के लिए अंतिम रूप से फीस का भुगतान कर ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरा कर दिया था, उन्हें केवल उसी मोबाइल नंबर से पुनः रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। जब आप उसी नंबर से रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वेरिफिकेशन के लिए ओ टी पी आपके उसी नंबर पर जाएगा, जिसके बाद सीधे ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों को मिलने वाले आरक्षण की बात करें तो चालीस हजार दो सौ सैंतालीस पदों पर दस हजार इक्यासी पद अनारक्षित हैं। इसके बाद जो लोग आर्थिक रूप से कमजोर हैं उनके लिए चार हजार अट्ठाईस सीट आरक्षित हैं। अनुसूचित जाति के लिए आठ हजार इकतालीस, अनुसूचित जनजाति के लिए आठ सौ आठ, अति पिछड़ा वर्ग के लिए दस हजार छप्पन और पिछड़ा वर्ग के लिए सात हजार दो सौ पैंतालीस पद आरक्षित किया गया है। आइए अब बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के पास क्या शैक्षणिक योग्यताएं होनी चाहिए। तो बता दें कि जिन भी अभ्यर्थियों के पास सरकारी प्रारंभिक विद्यालयों में पढ़ाने का कम से कम आठ वर्ष तक का अनुभव है, वे इस परीक्षा के लिए योग्य माने जाएंगे। हालांकि जिन शिक्षकों पर किसी कारण से अनुशासनिक कार्रवाई की गई है या जिन शिक्षकों का प्रमोशन हुआ है, वे इस भर्ती में शामिल नहीं हो सकेंगे। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए इसके नोटिफिकेशन को जरूर देखें। आइए अब जानते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों को क्या वेतन दिए जाएंगे। तो आपको बता दें कि चयनित प्रधान शिक्षकों को प्रारंभिक वेतन के रूप में तीस हजार पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। इसके अलावा राज्य सरकार द्वारा समय समय पर वेतन पुनरीक्षण के दौरान उनके वेतन में भी बढ़ोतरी की जाएगी। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के आधार पर होगा। इस लिखित परीक्षा के पैटर्न की बात करें तो प्रश्न पत्र दो भागों में बटे मिलेंगे। दोनों ही भाग में प्रश्नों की संख्या पचहत्तर पचहत्तर होगी। पहले भाग में आपसे सामान्य अध्ययन से प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें प्राथमिक गणित, मानसिक योग्यता, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटना चक्र, सामान्य विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, भारतीय राजनीति आदि शामिल है। वहीं भाग दो में डी एल एड से प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके सिलेबस को आप आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं। एक सही प्रश्न पर एक अंक आपको मिलेंगे। परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। परीक्षा ढाई घंटे तक चलेगी। आइए बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन किस तरीके से करेंगे। लेकिन आवेदन करने से पहले भर्ती से जुड़े सही और विस्तृत जानकारी के लिए इसकी अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को जरूर देख लें। दोनों के ही लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। इसके बाद आवेदन की प्रक्रिया शुरू होते ही इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाएंगे, फिर संबंधित लिंक क्लिक करके आवेदन की प्रक्रिया पूरी करेंगे। उसके बाद अपने आवेदन को सबमिट कर देंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।